मनुष्य जब जन में लेता है और मनुष्य जब इस संसार को छोड़ कर जाता है इसके मध्य का काल जीवन कहलाता है और इस जीवन में संगर्ष तो करना ही पड़ता है कभी शिक्षा के लिए कभी काम के लिए कभी वास्तविक युद्ध करना पड़ता किन्तु इस संगर्ष का सामना करने के लिए प्रकृती ने हमें एक और गुण भी भेजा प्रयास कभी किसी छोटे बालक को देखा ना कुछ बोल पाता है ना कुछ समझ पाता किन्तु अपने घुट्णों के बल पर समझत आंगन ना अपने का प्रयास करता है ट्रैक कर लोका घेडियु से हारे दियुआ कि ख़ड़ा होता है और अंतता वो चलन सीपी जाता है त क्योंकि वो मन से नहीं हरते है जीवन में यूद्ध क्षेत्र कहीं आएंगे कंभी कभी आखका सामना भी करना को किन्तु हार्ता केवल वो है यह मन से हार जाता है इसलिए कहते हैं युद्ध रण भूमी से पहले मन भूमी में लड़े जाते हैं मैदान में हारने वालों को कई अफसर मिलते हैं इसलिए मन से हारने वालों को नहीं कि आप जानते हैं अंगिनत प्रयासों के पश्चा चीटी अपना एक छूटा सा घर बना पाती जो अन्य जन्तूओं के लिए सरल सी बात है वो चीटी के लिए उसके जीवन की सबसे बड़ी घटना सबसे बड़ी सफलता है वविश्य में चीटी रहे न रहे इनके बनाए हुए घर वर्शों पश्चात तक टिके रहते हैं जीवन में सफलता के साथ भी ऐसा ही होता है आपको एक दिन में सफलता नहीं मिलती है किन्तों यदि आप प्रती दिन प्रयास करते रहें तो एक दिन आपको सफलता अवश्य मिलेगी स्मरिण दिखेगा भाग्य के द्वार उनके लिए नहीं झुलते जो हार मान लीते हैं हाग्य उनका स्वागत करता जो उटकर उनके द्वार खटखटाने का प्रयास करते है, तो प्रयास करते रहे सफलता एक नएक दिन आपके पास आएगी